भारत में विख्यात हैं सुन्दर गिरी के लाश गिर्जा पती गिर्जा सहिते करते जहां निवास बोले शंकर भगवान के लिए एक शिव का भक्त मंदिर में शिव पे जल चड़ाने के लिए और उनके दर्शन करने के लिए जाता है और महां क्या होता है सुनिए इस भजन में भक्त एक सिव का चला शिव को मनाने के लिए ये भक्त एक सिव का चला शिव को मनाने के लिए भक्त एक सिव का चला शिव को मनाने के लिए ये तेम शाधा से वो दर्शन शिव के पाने के लिए भक्त एक सिव का चला एक लोटा जली लिया और ले लिये फल फूल भी चल दिया मंदिर में शिव पर चल दिया मंदिर में शिव पर चल चड़ाने के लिए बच एक सिव का चला वो मता ले तेम शिव पर चल दिया मंदिर में शिव पर चल दिया मंदिर में शिव का चला जलका लोटा ले करके ठाल में फल और फूल सजा कर मंदिर में पहुँच गया नीचे ठाल रखके जोत बत्ती करके शिव लिंग पर चड़ने लगा पहुची कर मंदिर में उसने शिव के दर्शने कर लिये कौंची कर मंदिर में उसने शिव के दर्शने कर लिये हात जो ऊपर किया हात जो ऊपर किया गंत पजाने के लिये बत्त पर आतना जो बताने के लिये बत्त पर आतना देखे कर सोने का घंता जल चड़ाने के बाद घंता बजाने के लिये जैसे ही हात ऊपर बढ़ाया तो क्या हुआ तेखे कर सोने का घंता पाप दिल में आ गया उपर निवाजों की घंते में ऐसी चमक थी उसकी बुद्धी पलट गई ख्या लाया कि सोने का घंता है इसे तो सारे परिवार के जनम भर तक का खर्चा चल सकता है पाप आ गया देखे कर सोने का घंता पाप दिल में आ गया अरे हो गया तैयार फिर घंता चुराने के लिए बड़्ध्र गई ख्या ख्या ज़ा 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 जब कोई उभती न पाई घंता बहुत उचाई पर था उसके हाथ नहीं पोचे काफी कोशिश की घंटा उतारने की लेकिन घंटा उतारने में असकल रहा निराश हो गया तो क्या हुआ अरे चड़ गया खुद हे पिंडे पर करने कमाने के लिए बात तुछ रचाचना तुछ वो मनाने के लिए बात तुछ रचाचना शीव लिंग पर चड़ गये हैं कि चलो अब तो कोशिश करते हैं अब तो हाथ आ जाएगा भगवान संकर खुश हो रहे हैं कि लोग तो मुझे पाने के लिए जल फल और खुल चड़ाते हैं ये खुद ही मेरे उपर चड़ गये हैं देखिकर ये हाल शंकर खुश होए हैं भक्त पर देखिकर ये हाल शंकर खुश होए हैं भक्त पर आ गये फिर वो वहां आ गये फिर वो वहां करशन दिखाने के लिए बख्त प्युशा चड़ा शंकर ने तर्शन दिए और सोचा कहने लगे भक्त तो मुझे पर चड़ाते भक्त तो मुझे पर चड़ाते फल पूल और पत्युशा चड़ाते के लिए बख्त प्युशा चड़ा चड़ा बख्त को बनाने से मेरी से बन्युशा चड़ा भक्त को ये महसूस नहीं होने दे रहे थे के आज भक्त के मन में पाप है भग्वान शंकर की सामने देख पिंडी नीचे उतर कर उनके चरणों में गिर गए भग्वान शंकर ने भक्त को पकड़ कर उठाया और एक और नया घंता पुत्पन कर भक्त को दे दिया दे दिया सोने का घंता प्रभुने फिर उसी भक्त को दे दिया सोने का घंता प्रभुने फिर भक्त को देम से घंता बजाओ सब को सुनाने के लिए भक्त को मता मेरे प्रभुने फिर भक्त को दे दिया घर में जो मेरी पूजा का स्थान है वहां नितनेम से शुबे शाम बजाकर सब को सुनाना तेरा उधार होगा भक्त ने वैसा ही किया जैसर शिव ने कहा था जिस समय पहली बार घंता बजाया घर मंदिर बन गया और धन धन से परिपूर्ण हो गया भक्त येक शिव कावा चला शिव को मना रें कहली है जिस समय पहली बार घंता शिव को मना रें कहली है जिस समय पहली बार घंता शिव को मना रें कहली है